Hello and welcome investors, my name is Dinesh and you are watching Mr. Kashyab YouTube channel दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बहुत ही interesting share price के बारे में बात करेंगे साथ के साथ मैं market के अंदर कौन सी trending news लेकर के चल रहे ही company को उसके बारे में बात करेंगे company के financials के बारे में आपको रूबरू कुराएंगे और company की balance sheet और equity share capital plus में long term borrowing और short term borrowing company की क्या उन सब चीजों के बारे में आज detail में बात करेंगे उम्मीद में करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर से आप इस वीडियो को like कीजिगा share कीजिगा इस वीडियो को अपने दोस्तर रिष्टेदारों के साथ में और channel subscribe करके bell icon notification जरूर से on करतीजिगा ताकि आपको आने वाली सबी वीडियो उसके notification बिल्कुल समय पे मिल सकें दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं दानता लिमिटेट के बारे में दोस्तो अगर इसके share price के अगर आज की date में बात करी जाए comparison की तो market के अंदर अगर अभी देखेंगे आप जैसे कि आज market कुलाता तो इस share price की कीमत तक्रीबन थी आपको देखने को मिल रही है इसके अंदर हमें दिखाई दे रहा है वहीं अगर दोस्तों बात करें आज की date के अलावा पिछले पास दिनों की comparison की बात करेंगे तो पिछले पास दिनों की comparison में सबसे जादा highest point पे रहा जब ये share वो इस वाले point पे रहा था जब इस share की कीमत तक्रीबन तक्रीबन एक सो 9 रुपे और 25 पैसे Indian currency के अंदर बताई गई थी और सबस्यादा गिरावट इस वाले point पे आई है जब आप देखेंगे 104 रुपे और 35 पैसे Indian currency के according इस share की कीमत हो गई थी वहीं पर बात करेंगे पिछले एक महीने के comparison के बारे में तो थोड़ी सी बढ़त आपको इसके दोस्तों जो market के अंदर trending news चल रही हैं वेदानता company को ले करके उनसे अभी रूबुरू कराते हैं आपको लेकिन फिलाल करिया अभी आप ये चार्ट पैटन जरूर से देखीगा गोर से इस चार्ट पैटन के अंदर मैं बात करू तो सबस्यादा गिरावट इस वाले point पे देखने को मिली है जब 101 रुपे और 5 पैसे इस चेयर की कीमत हो गई थी वहीं अगर मैं बात करूँ सबस्यादा उच्छाल की तो इस वाले point पे आपको देखाई देगा 111 रुपे इस चेयर की कीमत हो गई थी जब आप पूरी के अच्छे तरीके से यहाँ पे डीटेल में चेक कर सकते हैं वहीं अगर 6 मेने के comparison की बात करूँ तो ऐसा नहीं कि COVID-19 के कारण इस company को कोई भी फारक नहीं पड़ा गरोना वाइरस का फारक इस company को पर भी पड़ा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं और देखने के बाद बाद आप देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर 23 मार्ज से देखें कितनी गिरावट आई थी लेकिन अच्छी बात यहाँ कि company दीरे-दीरे करके ही सही comeback करने का कोशिश जरूर कर रही है ताकि company के जितने भी shareholders है उन्हें कई ना कई थोड़ा बहुत तो benefit कम से कम हो ही सके इसके लावा दोस्तों दीरे-दीरे करके ही सही company यहाँ पर profit gain करने की कोशिश करी है और जहाँ पर अगर dividend की बात करी जाए तो company dividend देने का भी प्लान कर रही है इसके लावा दोस्तों वेदानता गुरूप से लेकर के यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर क्या न्यूज आईए वेदानता से एक टू ठीक है अपसाइज ल लेकर के बहुत ज्यादा न्यूज चल रही है और वेदानता गुरूप से लेकर के SBI, SBI Life जो है रिप्लेस कर दिया है इन Nifty के अंदर जो की SBI कार्ड को लेकर के हैं एंटर 5 के अंदर यह न्यूज आप जाकर के पूरी अच्छी तरीके से चेक कर सकते हैं Economics Time पे और Live Mint के ओपर जाकर के Economics Time पे यह सारी के सारी न्यूज अभी ट्रेंट कर रही है फिलाल के लिए दोस्तों लिए चलता हूँ आपको Company के Financials के ओपर जहां पे Company के revenue के मैं बात करा हूँ है दोस्तो अगर मैं बात करूँ कंपनी के रेवन्यू के बारे में तो रेवन्यू के अंदर भी घाटा दिखाई दे रहा है कंपनी का आप जो रेवन्यू का घाटा है 14% का कंपनी को घाटा हुआ है रेवन्यू के अंदर तो आपको money control की website पे और इसका पूरा का पूरा credit हम money control वालों को देते हैं और दोस्तों money control पे जाने के बाद आप यहाँ पे जैसे देखेंगे सारी की सारी details आपको यहाँ पे पता चल जाएगी company से कौन सी news आ रही है company का equity share capital क्या है long term borrowing company क्या है अगर मैं सबसे पहले equity share capital की बात करूँ तो दोस्तों equity share capital company का 2016 के बाद में कभी एक point भी नहीं बढ़ा जो कि एक अच्छी बात है negative point नहीं किया सकते इसको positive point के तोर पे consider जरूर से किया जा सकता है वहीं अगर दोस्तों बात करते reserve and surplus के बारे में तो एक negative point यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको 2016 के बाद से reserve and surplus company का हर साल कम से कम होता गया है कम होता गया है जो कि एक negative point की बोला जा सकता है negative point जरूर से इसको हम कह सकते हैं वहीं पे अगर दोस्तों long term borrowing के अंदर बात करें तो तीन सालों से लगातार company की short term की जो बोरिंग से वो कम होती जा रही है एक जगा positive मार रही है company एक जगा negative मार रही है इस चीज़ को आप थोड़ा सा देखिएगा steady कीज़ेगा और अच्छी तरीके से आपको share के behavior के बारे में पता चलेगा लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि सर हमें कौन सा share खरीदना चाहिए कौन से share को hold करके रखना चाहिए दोस्तों इसके अंदर देखिए मैं आपको बताता हूँ कि हम इसके अंदर आपको suggest नहीं कर सकते वो आपके उपर है आपका profit है आपने पैसा लगाया आपका income होगी आपको benefit होगा क्योंकि दोस्तों यहां पर अगर आप जब तक आपकी खुद की study involved नहीं होगी तब तलग आप इसके अंदर काफी अच्छी जो benefit होते हैं वो नहीं gain कर सकते हैं इस चीज़ को धियान में रखेगा तो किसी के भी कहने से और किसी के भी बोलने से share को बेकने और खरीदना बंद कीजिए अपनी personal study को उसके अंदर involve रखेए हम इस चैनल के माध्यम से जरूर से आपको थोड़ी सी prediction बता सकते हैं थोड़ी सी चीज़े आपको बता सकते हैं ताकि आपको और भी अच्छी तरीके से यहां पे guidance मिल सकें थोड़ी सी अच्छी तरीके से आप यहां पे share को study कर सकें उम्मीद में करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो जरूर से आप इस वीडियो को like कीजिएगा share कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्ते रिष्तेदारों के साथ में चैनल सस्क्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन जरूर से on कर दिजिएगा